हेलो एवरीवन तो आज मैं लाई हूँ आपके लिए आंवला की बहुत ही बढ़िया सी नई रेसिपी। तो हमने क्या लिया, सबसे पहले मैंने आंवला को ग्रेट कर लिया है, कद्दूकस कर लिया है और जितना मैंने आंवला लिया उसी के बराबर मैंने ले लिया है गुड़ और गुड़ को मैंने छोटा छोटा पीस लिया। अब हम डालेंगे फ्राइंग पैन में तेल और तेल में सबसे पहले मैंने डाले हैं आठ लौंग, क्योंकि लौंग की खुशबू बहुत अच्छी आती है। उसके बाद ऊपर से मैंने ये कद्दूकस किया हुआ आंवला डाल दिया और ये मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लैक सॉल्ट, काला नमक, ठीक है। और ये इसमें मैंने ऐड करी काली मिर्च, ब्लैक पेपर पाउडर, काली मिर्च पिसी हुई, और जो गुड़ मैंने पीस के रखा था वो मैंने इसमें डाल दिया है। बस हमारे यही इंग्रेडिएंट्स हैं जो हमने इस रेसिपी में यूज़ करने हैं। और अब हमारा ये कुकिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। हमने वेट करनी है कि गुड़ मेल्ट हो जाए अच्छे से और बिल्कुल अच्छे से सूख जाए उसका जो पानी है। तो हमने सिम गैस करके बिल्कुल लो फ्लेम पर हमने इस डिश को कुक करना है बहुत स्लोली स्लोली। तो सबसे पहले हमने आंवला को अच्छे से धोना है, सुखाना है, क्योंकि उसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। क्योंकि अगर मॉइस्चर होता है तो जो भी हम चटनी अचार बनाते हैं तो एकदम से ख़राब हो जाते हैं। तो या तो आप धूप लगवा के अच्छे से सुखा लीजिए आंवला को, और फिर हमने उसको कद्दूकस कर लेना है। मैंने उसको पहले बॉयल नहीं किया, क्योंकि जब हम उसको अगर पहले बॉयल कर देते हैं तो उसकी जो न्यूट्रिशियस वैल्यू है ख़त्म हो जाती है। तो देखिए ये हमारी आंवला की चटनी का कलर इस तरह से हो गया। अब मैंने इसमें ऐड करे हैं खरबूजे के बीज, और खरबूजे के बीज ऐड करने के बाद हमने इसको ऐसे ही लो फ्लेम पे पकाते रहना है। देखिए कितनी बढ़िया सी डिश बनके हमारी तैयार हो रही है। ये बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। अगर आप सोच रहे होगे कि ये बिल्कुल जुड़ जाएगा या कुछ भी, बिल्कुल भी नहीं जुड़ेगा आपस में, आंवला अलग-अलग रहता है। और मैं तो बनाती हूँ तो घर में सब बहुत अच्छे से पराठा के साथ खाते हैं, इसको एंजॉय करते हैं। तो इस तरह से आपको ये बनाना है, बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको बनाते जाइए। और हमने इसका गुड़ का जो पानी जो जो छोड़ रहा है गुड़, इसको हमने बिल्कुल ड्राई कर लेना है। और कोई प्रिजर्वेटिव डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने बिल्कुल इसको भून लिया है आंवला को। और ये रेडी टू ईट चटनी है, बस बनाते ही आप सर्व कर सकते हो। कोई ये नहीं कि आपको इसको टू डेज़ धूप में रखना है या अभी इसको टू डेज़ के लिए आ, हम नहीं खा सकते, ऐसा कुछ नहीं है। बस आप कुक करेंगे और आप कुक करते ही इसको सर्व कर सकते हैं। तो ये हमारी चटनी बनके बिल्कुल रेडी हो गई। अब मैंने इसको बाउल में निकाल लिया इस तरह से, देखिए।
और एक बाउल में निकालने के बाद इसमें मैं थोड़े से ये जो खरबूजे के बीज हैं वो और ऐड कर दूँगी। बहुत ही बढ़िया लगते हैं ये खाने में। आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स और भी जैसे कैश्यू नट्स भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छा टेस्ट देंगे वो भी। देखिए इस तरह से हम मैंने ऊपर से खरबूजे के बीज डाले और आप ये चटनी बनाइए। आंवला की बिल्कुल newrecipe है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और प्लीज़ बनाने के बाद कमेंट करके बताइए कि आपको ये चटनी कैसी लगी, आपको ये रेसिपी पसंद आई या नहीं आई। ओके, फिर मिलते हैं। Have a good day.